भूषण जैन तो फ्रॉड आदमी है, वो बेच ही बेच ही नहीं पाया ज़मीन हमारी और ना हमें पैसा दिया और वो तो ज़बरदस्ती दबाव बना रहा, ये पच्चीस रुपया वापस मिले, कैसे मिले रुपया वापस? दो साल हो गए, बीस महीने का समय था।
महोबा में जमीनों पर अवैध तरीके से प्लाटिंग कर करोड़ों के राजस्व की चोरी का अनोखा खेल चल रहा है। भूमाफिया भू स्वामियों से करोड़ों की जमीनों की फर्जी तरीके से नोटरी करवाकर उसमें प्लाटिंग कर आम जनता को बेवकूफ बना रहे हैं। अवैध प्लाटिंग के खेल में कुछ विभागीय कर्मचारी भी भूमाफियाओं का सहयोग कर रहे हैं। हाल ही ऐसा ही मामला सामने आया है, जिस पर भूषण जैन ने शहर के बींचो बीच बेशकीमती जमीन की नवीन श्रीवास्तव और उनके भाइयों से एक नोटरी कराई थी। जमीन का 21 करोड़ रुपए में सौदा तय हुआ था। सौदे की इतनी बड़ी डील मात्र 2000 रुपये की नोटरी में हो गई, जिसके बाद भूषण जैन जमीन पर अवैध तरीके से मानकविहीन प्लाटिंग कर रहा था। इस बीच लेन देन को लेकर भूषण जैन और नवीन श्रीवास्तव में विवाद हो गया। भूषण जैन ने कोर्ट के माध्यम से नवीन श्रीवास्तव, अमन श्रीवास्तव, प्रशांत श्रीवास्तव के खिलाफ चार सौ बीसी के तहत मुकदमा पंजीकृत कराया है। बड़ी बात तो यह है, इस खेल में कुछ राजस्व के कर्मचारी भी जुड़े हुए हैं। मुकदमा लिखते ही दोनों पक्षों में आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गया है। मीडिया कर्मियों ने जब भूषण जैन से उनका पक्ष लेना चाहा तो उन्होंने कहा कि हमारे पास समय नहीं है। अब बड़ा सवाल यह है कि आखिर इतने बड़े सौदे के बाद प्लाटिंग के नाम पर भोली भाली जनता को ठगा जाता है। एक व्यक्ति अपने खुद के मकान बनाने का सपना पूरा करने के लिए पूरी जिंदगी की गाड़ी कमाई ऐसे लोगों के हाथों में दे देता है, बाद में खुद को ठगा सा महसूस करता है। आखिर इन सब का जिम्मेदार कौन है? लगातार हम एग्रीमेंट की हुई जमीनों पर आगे भी खुलासे कर आपको आगाह करते रहेंगे।
मामला क्या है, हमने भूषण जैन को इक्कीस करोड़ की ज़मीन बेची थी, हमने हमारे भाइयों ने, और जिसका जो है पचास लाख रुपया हम लोगों को मिला तो तीस हम नवीन कुमार श्रीवास्तव को मिला, दस लाख प्रशांत श्रीवास्तव को, दस लाख यशोवर्धन को, और जो है पचास लाख रुपया शैलेंद्र श्रीवास्तव जो मध्य प्रदेश में डीजी डीजीपी के पद पर थे, अब इस समय परिवहन आयुक्त हैं, इस समय अब घर पर है रिटायर हो गए।
तो भूषण जैन का आरोप है कि जो इक्कीस करोड़ का अनुबंध हुआ उसकी शर्तों का आपने उल्लंघन किया है, जिसके तहत आपके खिलाफ धोखाधड़ी का कोतवाली मुकदमा दर्ज हुआ है।
नहीं, ना मुझे कोई आज तक नोटिस दिया है और जो है ना मुझसे मेरे दरवाजे पे आए। वो तो मैं तो जब उसके यहाँ जाता था तो बस चाचा बस बिक गए हैं, सोलह बिक गए, अठारह बिक गए, और जबकि मेरा तय हुआ था कि बीस प्लाट बिके, फौरन हमसे रजिस्ट्री करवाओ, हमारा पैसा दो। बीस महीने का समय था, और उसमें जो है एक लाख रुपया ब्याज नवीन कुमार श्रीवास्तव को प्रति माह और एक लाख में पचास हजार अमन श्रीवास्तव और यशोवर्धन और पचास हजार प्रशांत कुमार श्रीवास्तव को मिलेगा।
आखिर क्या ऐसी वजह रहेगी जिससे जो मुकदमा दर्ज हुआ है भूषण जैन ने कराया है?
अब भूषण जैन तो फ्रॉड आदमी है, वो बेच ही बेच ही नहीं पाया जमीन हमारी, और ना हमें पैसा दिया, और वो तो जबरदस्ती दबाव बना रहा, ये पच्चीस रुपया वापस मिले, कैसे मिले रुपया वापस? दो साल हो गए, बीस महीने का समय था।
कब एग्रीमेंट खत्म हो गया है आपका?
एग्रीमेंट खत्म हो गया, एग्रीमेंट का जो है कॉपी है हमारे पास, बीस महीने बाद खत्म हो गया था, मार्च।